यह यह यूटॉं गाड़ी है और इसकी अठाराइस वर्टिकट है राइविंड से कोहाट की माशालाह इस गाड़ी आप देख सकते हैं और अभी बेट है साथियों का तक्रीब ने सब तब्रीवी हजराते हैं तब्रीवी साथ हैं इनकी तश्कीले हो चुकी है तो इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ गाड़ी भी आपको दिखाई है साथियों को चड़ा है राइमें में उनकी यह गाड़ी तक्रीब मुनासिबर सुबह फजर के टाइम है यह में कोहाट इंशालला है अदे में टर्मिनल है यह वहां पहुचा दिए यह जी सामने मरकल का गेट है डोर है और यह सब तब्लीगी साथ ही है माशालला यह देखें जमाद के साथ ही में का समान रख रहे हैं और एक गाड़ी वोडिया यह वो पिशावर के लिए उसमें साथी जारे में मानगे और इन्शाला भी हम रवाना होंगे आप हमें अपनी दौआ में यादर के और हमारे चैनल को भी स्पोर्ट करें ओके दोस्तों फिर मिलेंगे मिलते लेंगे वकफे बाई वकफे पर स्टब बाई स्टब जहां जहां होका मिला आपको हमोके की वीडियो बना कर दिखाएंग ये एशिया में पूरे एशिया के अंदर सबसे बड़ा मरकज है इसका नाम है यूसफ मरकज और ये कोहाट में मुझूद है और उसकी वीडियो आपको मैं पूरी डिटेल के साथ इसमें कितने लोग बरवकत नमाज बढ़ सकते हैं इसमें मस्जिद का सेहन कितना बड़ा ह इसके होज हैं और इसके जो वाश रूम है और उसके सफाई और उसकी पारकिंग और इसमें जमातों का आना और सिलसला ये सारा आपको हम डिटेल में बताने आले हैं वीडियो मुकमल देखना स्किपनी करना वीडियो पसंदाए लाइक और शेर जरूर करना और हमारे चैनल वाइरा ले पड़ा तो लो थी हमारे जफर भाइइ वो सफर में ठुक चुका था और वो भी अराम कर रहा है तो यह आपको हम दिखा रही यह जो बाहर का सेहन वो मस्जिद है वो मस्जिद का सेहन में आपको दिखा चुका हूं जिसमें पचास हजार एक वकद में इस वक्त कोई मस्जिद इतनी बड़ी एशिया के अंदर नहीं जिसमें पचास हजार आदमी मोके परी नमाज अदा कर सके और सेहन का इंतजाम उससे अलग किया हुआ वो भी आप देख सकते है माशी अलले ये देखें एक होज़ी इस तरह भी ये ये भी चालू 일हीं है और ये यहाँ पर बन HEY हों, ये आप देख सकते हैं, सारा ये वोजो का वहाँ पर निजाम है और सामने ये इनकी पार्व बनी हुई है और ये पार्व भी में आपको दिखा देता हूँ माशाललہ इसी तरह के से बड़े खूबसर तरीके से ये सब बने हुएं ये जी यहां का और ये बाहिर आपको ये सेहन नजर आ रहा हुगा काफी बड़ा सेहन है और ये भी मैं आपको दिखा रहा हुग है ये देखो बाई जान कितना फूल लगे हुए है, मर्कज है। और ये देखने को बड़-बड़ हूब्स लाके है और आपको बड़ है जारत क्रवाएंगे, आपको आपको Jeri शबीका मर्काज भी दिखाया थी आपको और हमने पज़बूर का भी मर्कज दिखाया है अब आगे आपको इंशालला हमस्दा पी उर्च है वहां पर वह भी आपको दिखाएंगे हम 1 शाब वो उस बिलकुल बीच पहाडें के वी थे शालवाओं पर लंगर भी मापको दिखाएंगे वह इंशालां पो बीकुल 5 यह जी देखें यह मरकजालोनी अपने यह माशाललह यह देखें प्लांट यह ट्री दर्खत पोदे अवे भाई पानी दे रहा असलाम आलेकुम तड़े मशे जो यह काम असलाम आलेकुम गाईज क्या हाल चाले ठीक ठाक हो अमिद करता हूँ आप सब खेरे से होंगे और आज की वीडियो बहुत बहुत जबरदस्त वीडियो बनने जा रहे अब तक की तमाम वीडियों में यह स्पेशल और बहुत जबरदस्त वीडियो उमीद है कि आपको जरूर जरूर पसंद आएगी जो कि आज की में वीडियो बनाने जा रहा हूँ एशिया में जो सबसे बड़ा इस होकत यह जो मरकद है कोहाट मरकद है और इसका नाम यूसफ मरकद है यह कोहाट में मौजूद है और उसी में हम अब आए हूँ है उसी में हैं हमने सुबा फजर की नमाज भी यहां पड़ी रात के सुबा के तीन बजे के करीब हमारी बस यहाँ डाइवो ने हमें यहां छोड़ा और हमने यहां अराम किया और फजर नमाज पड़े और नाश्ता भी किया और ये देखें रक्वे के लिहाद से भी और इसके जो मस्जिद का जो सहन है जो जिसमें नमाज पड़ी जाती है ये आदा की जाती है वो तकरिबन तकरिबन पचासाजार बंदों की एव बरवगत एक वकत में अदा की जा सकती है इतना बड़ा है माशालला आप देख सकते हैं ये यूसफ मरकज है और एशिया का सबसे बड़ा मरकज पूरे एशिया का आप से वादा किया था इन्शालला हम जहां भी जाएंगे आपको दिनी मालूमात दिन से रिलीटिड बयानात और उसके विलोग और इस तरह की स्पेशल चीज़ों से आपको हम दिखाते रहेंगे यूँ ही और ये देखें माशालला कितनी खुबसूरत पार्किंग और ये कटिंग और साफ और सफाई और नजम उसका ख्याल रखा हुआ है और ये साथी हैं यहां पर जमाते आती रहती हैं ऋस् 점द्द्द्द्द्द्रा का सिलसला भी है असलावलेकूण बाबा चार लो ये आप देख सकते हैं हमें आपको भी अंद्रूनी ये बिरूनी मानजर ता तो ये अवी अदर आपको दिखाएंगे ये जी ये देख सकते हैंच ये जी देखें अभी साथ ही आये हैं और माशालला से ये वो सामने वोजू का होज है ये मैं आपको अंदरूनी और ये देखें ये शूज रखने की जगाए, सिलिपर रखने की जगाए और मैं आपको इस तरह के भी मनादिर थोड़े से आपको दिखाना चाहता हूँ ताए कि आप भी जो भाई अभी कोहाट नहीं आ सका और उसने अभी तक ये मरकज नहीं देखा वो इन्शालला जरूर आपको देखें बहुत ही खुबसूरत और काम क्या हुआ है